नमस्कार मैं हूँ प्रिया, आज है 22 अक्टूबर, आईए जानते हैं बिहार की 25 बड़ी खबरों को बिना भाईयां के बन गई हूँ युनिवर्सल भावी, शिल्पा शिंदे भावी जी घर पर है फेम शिल्पा शिंदे, ड्रम एंडानलिया कारिक्रम में हिसा लेने पटना के घ्यान बवन पहुँची जहां उन्हें देखने हजारों की तादाद में लोग इखटा हुए शिल्पा ने भावी जी के अंदाज में लोगों से काफी बात चीत की कारिक्रम के दोरान शिल्पा शिंदे ने कहा कि बिग बॉस चीतने के बाद भी उनमें कोई फर्क नहीं आया है वो जैसे पहले थी, अभी भी बिल्कुल वैसी ही है आयोजित कारिक्रम में शिल्पा शिंदे के अलावा मशूर ड्रमर, डिशब शंकर, डीजे प्रियांका और एक्टर्स हिमानी सिंग ने भी ओडियन्स का खूब मनोरंजन किया नितीश कुमार की तारीफ करते दिखे मानजी, पटना के श्रीकृष्ण मेमोरियल हॉल में प्रांतियम मुझहर भईया सम्मेलन का आयोजन किया गया था जिसमें मुख्य अथिती के तौर पर हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा के प्रमुख जीतनरामानजी मौजूद रहे कारिक्रम के दौरान हम प्रमुख जीतनरामानजी का दिल नितीश कुमार के लिए पिखलने लगा आयोजित कारिक्रम में मांजी ने नितीश कुमार की तारीफ करते वे कहा कि नितीश अच्छे आदमी है तभी मुझे मुझे मुख्यमंत्री बना दिया था वो तो बहकावे में आकर उन्होंने मुझे सीम की कुर्सी से हटा दिया धर्नई पंचायत को तीन-तीन राश्च्छे पुरसकारों से किया जाएगा सम्मानित मखदूमपूर प्रखंड के ग्राम पंचायत धर्नई देश के ग्राम पंचायतों में सबसे ज्यादा पुरसकार जीतने वाला पहला ग्राम पंचायत बना है देश में पंचायत को प्रथम स्थान प्राप्त हुआ है जिसके पस्चात भारत सरकार पंचायती राजमंत्राले द्वारा आदेश ग्राम पंचायत धरनई को तीन राश्च्य पुरसकार के लिए चैन किया गया है बिहार सरकार के पंचायती राजविभा के निदेशक चंदर शेखर सिंग ने जिलापधादिकारी जहानाबाद को पत्र लिकर इस बात की जानकारी दी है अगले सब्ता चार दिनों तक बैंक रहेंगे बंद चुनाव हरताल और छुट्टियों के कारण इस सब्ता कई बैंक महज तीन दिन के लिए खुले रहेंगे शेश बचे चार दिनों के लिए बैंक सेवाई प्रभावित रहेंगी वहीं महराश्या हर्याना के हिस्सों में इस सप्ता बैंक केवल तीन दिन के लिए खुलेंगे देश के बाकी हिस्सों में बैंक से वाएं केवल आज ही प्रभावित रहने की उम्मीद है क्योंकि बैंकों के विले के विरोध में दो बैंक यूनियन ने 22 ओक्टूबर को हर्दाल का एलान किया है केंद्री आवास और शहरी गरीबी उन्मूलन मंत्राले की रिपोर्ट में भागलपूर को समूचे बिहार में पहले स्थान प्राप्थ हुआ है वहीं मुजफरपूर दूसरे स्थान पर है तो वहीं पटना को चोधा स्थान दिया गया है बिहार प्रशासनिक सेवा संग ने पांच जिलों में BPS अधिकारी को डियम बनाने की मांग की बिहार के पांच जिले में BPS अधिकारी के डियम को तैनात करने की मांग बिहार प्रशासनिक सेवा संग ने की है संग ने कहा है कि राबरी देवी के कारेकाल में इसको लेकर समझोता हुआ था लेकिन अमनी तीश सरकार में इस समझोते को तोड़ दिया गया है मगर फिर से इस समझोते को लागूर किया जाए और हमारी मांग पूरी की जाए इस बाबत बिहार प्रशासनिक सेवा संग ने मुख्यमंत्री के प्रधान सचिफ चंचल कुमार को ग्यापन भी सौपा है स्कूलों की फीस बढ़ाने के पूर्व सूचना 31 तक देनी होगी नए सत्र में स्कूल प्रशाशन अब फीस की बढ़ातरी में अपनी मनमानी नहीं कर सकता जारिया देश के अनुसार पटना प्रमंडल को 31 ओक्टूबर तक पटना जिला सिक्षा कारियाले को फीस में बढ़ातरी की जानकारी देनी होगी पटना जिला सिक्षा कार्याले के अनुसार सभी NOC प्राप्त स्कूलों पर हमने पहले ही नीजे विद्याले अधिनियम लागू कर दिया था मगर अभी भी कुछ स्कूल ने अपने तर्क दे कर इन नियमों को मानने से इनकार किया है इसके साथ ही सभी अभीभावकों पर निर्धारित दुकान सी यूनिफॉर्म और किताब खरीदने के लिए भी किसी तरह का दबाव नहीं बना सकता है उपचनाव दिखाएगा आगामे विधानसभा का ट्रेलर पांच विधान सभा और एक लोग सभा सीट पर सोंबार को मद्दान हुए लेकिन यह उप चुनाव अगले साल होने वाले चुनाव का एक ट्रेलर माना जा रहा है चुनाव में पार्टियों का प्रदर्शन और गटबंदन की एक जुटता की सचाई जनता के सामने खुलकर आ गई है ग्यातो इस बार के उप चुनाव में एंडिये ने सभी सीटों पर साजा उमिद्वार मैदान में उतारे थे जबकि महागट बंदन के दलों का आपसी कहले खुलकर सामने आया था पुर्व सीएम जितनराम मांजी ने नाथनगर में और वी आईपी ने सिमरी बक्तियारपूर में अपने दल का अलग उमिद्वार मैदान में उतारा था ऐसे में यह चुनाव आगामी चुनाव का प्रमान पत्र तै करेगा यह कहना गलत नहीं होगा बिहार के पहले मुख्यमंत्री रहे डॉक्टर श्रीक्रिशन सिंग की जैनती पर मुख्यमंत्री नितीश कुमार और राजपाल फागो चौहार ने सचीवाले प्रांगण में उनकी प्रतिमा पर माल्यारपन कर अपनी श्रधा सुमन अर्पित की आपको बता दे इस मौके पर बिहार विधान सभा के अध्यक्ष विजयकुमार चौधरी उपमुख्यमंत्री सुशील कुमार मोदी समेत कई मंत्री मौझूद रहनी चुनाव को लेकर मंत्री श्यामरजक का दावा बिहार में पांच विधान सभा और एक लोग सभा सीट पर चुनाव का समापन हो चुका है परिणाम से पहले जद्यूनेता श्यामरजक ने बड़ा दावा करते वे कहा है कि बिहार में पांच विधान सभा और एक लोग सभा सीट पर एक बार फिर NDA भारी बहुमत से जीत दर्च करेगा महीं विपक्ष परतंच कस्ते वे उन्होंने कहा है कि विपक्ष में एक जुटता का अभाव है इसी कारण अभी विपक्ष बिखरा पड़ा है सिवान जाने वाले लोग इन परेडन स्थलों का भ्रहमन जरूर करें सिवान जाने वाले लोग इन मशूर धार्मिक्स थलों पर भ्रहमन करना ना भूलें सोगरा मंदिर, महेंदर नाथ मंदिर, आनंद बाग और सुन्दर बागमठ, मैरवा धाम जरूर घुमने जाएं इसके अलाबा दोन स्तूप, जिर्देई और हस्न पूरा भी जरूर जाएं पटना धसे सिवान जाने के लिए बस और ट्रेन दोनों की सुविधाय उपलब्ध है ट्रेन से जाने वाले यात्रों को लगबख 5 गंठे का सफर करना होगा वी आईबे, प्रमुख मुकेश सहनी ने कहा है कि RGD और VIP को बार-बार छोटी पार्टी कहा जा रहा है लेकिन इस उप्चिनाव में ही पता चल जाएगा कि कौन कितने पानी में है इसके आगे उन्होंने कहा है कि राज़त के वरिष नेता रगुवर्ष प्रसाथ एक और दलों की एकता की बात करते हैं तो वहीं दूसरी ओर हम और वियाईपी पर इस तरीके की टिपपणी करते हैं राकेश पांडे को डॉक्टर ओफ फिलोसेफी इन इंटरनाशनल रिलेशन से किया गया सम्मानित बिहार के मोतिहारी के रहने वाले और ब्रावो फॉर्मा के चेर्मेन राकेश पांडे लंडन में सामाजिक सरोकार के मुद्दे पर अक्सर सक्रिय नजर आते हैं राकेश पांडे समाज सेवी के साथ-साथ एक बहतेरीन बिजनस्मैन है भारतिये परियावास केंदर में आयोजित एक कारिक्रेम के दोरान उन्हें डॉक्टर ओफ फिलोसिफी इन इंटरनाशनल रिलेशन से समानित किया गया है राजस्तरिये खोको खिताब पर भागलपुर का कबजा तो फाइनल प्रतियोगिता में नालंदा ने भागलपुर को 11-12 के अंदर से हरा दिया अंडर 14 बालक वर्ग मुकाबले में भागलपुर को उप विजयता ट्रोफी से नवाजा गया कनहया कुमार की डूपती नईया को राज़त का सहारा उप चुनाव के खत्म होते ही आगामे विधानसभाद चुनाव के मदे नजर बिहार की राजनीती में महागटबंदन के सुर एक बार फिर जोर पकड़ रहे है इसी बीच JNU की कनहया कुमार ने तेजस्वी यादव पर मीडिया से बाचीत के दौरान कहा है कि बिहार को बचाने के लिए महागटबंदन की जरूरत है लोगसभाचनाव की दौरान एक गठबंदन दिखाई दिया लेकिन अब ऐसा कोई गठबंदन बनता नहीं दिख रहा है इसके साथ ही कनहया ने कहा है कि हमारे लिए किसी भी व्यक्ति को नेता मानने से कोई दिक्कत नहीं है रोहित शर्मा की रैंकिंग में लगातार हो रही है बढ़ोतरी इंडिया वर्से साथ आफरिका सीरीज में रोहित शर्मा का बल्ला बोल रहा है तीसरे तेस्ट मैच में पहले दिन रोहित शर्मा ने ताबर्द और बैटिंग से धेर सारे रिकॉर्ट्स तोड़ दिये है पिशले दो मैचों में रोहित ने ओपनिंग की दोनों पारियों में शांधार शतक से उन्हें मैन आफ दे मैच चुना गया था ICC टेस्ट रैंकिंग में रोहित शर्मा ने भी काफी बढ़ाथ शासिल की है ताबर्द और बल्लेबाजी से रोहित शर्मा की रैंकिंग में 36 स्थानों में बढ़ोतरी देखने को मिली है जिसके बाद रोहित अपने टेस्ट करियर की सर्विश रेस्ट रांकिंग 17 वेस्थार पर पहुँच गया है चात्राओं को बिहार विश्विद्याले के लगाने पड़ रहे हैं चक्कर विश्विद्याले से सनातक उत्तिर्ण चात्राओं को प्रोटसाहन राशी दी जानी है ग्राजुएटर चात्राओं को सरकार की ओर से मिलने वाली 25,000 की प्रोटसाहन राशी के लिए चात्राए चक्कर लगा रही है बजट में 200 करोट रुपे का प्रावधान के बावजूत कई चात्राओं के खाते में अभी तक पैसे नहीं आये हैं हाला कि प्रथम किष्ट के तौर पर 65 करोट की राशी की स्विक्रिती महीने पहले दी जा चुकी है 6,000 से ज्यादा पदों पर आवेदन भढ़ने की समय सीमा बढ़ी बिहार सरकार तकनीकी सेवा आयोग ने कुल 6,437 पदों के लिए न्यूकतिया निकाली थी जिसको भढ़ने की अंतिम तारिक 18 अक्टूबर थी मगर अब सरकार ने इन पदों पर आवेदन भढ़ने की समय सीमा में बढ़ोतरी की है इच्छो कभ्यर्थी अब 28 अक्टूबर तक आवेदन भढ़ सकते हैं पपो यादव के निशाने पर एक बार फिर आये नितीश जनादिकार पार्टी के प्रमुख पपो यादव ने एक बार फिर मुख्यमंत्री नितीश कुमार पर जलजमाव को लेकर निशाना सात्तेवे सोशल मीडिया के माध्यम से कुछ तस्वीरों को शेयर किया है निर्मान करवाऊंगा सीता मड़ी से निकल बॉलिवुड स्टार्ज और अंतराश्ट्रे खिलाडियों को देती है ट्रेनिंग बिहार में हुनर की कोई कमी नहीं है इसी बात का प्रमाण है बिहार के सीता मड़ी की प्रतिभा प्रिया और शिल्पी छोटे से गाउं से आई शिल्पी आज पूरे देश में फिटनेस ट्रेनर के रूप में बड़ा चहरा बन चुकी है आपको बता दे शिल्पी दिल्ली के जनपत सित ली मिरीडियन होटेल में सिलेबरिटी फिटनेस इंस्ट्रक्टर है शिल्पी रोजाना बड़े-बड़े बॉलिवुड स्टार से लेकर नाशनल खिलाडियों को फिटनेस ट्रेनिंग और टिप्स देती है पटना में फिर शुरू हुआ मेगा चेकिंग अभियान न्यू मोटर वेहिकल आक्ट के तहत वाहनों की चेकिंग की हवा एक बार फिर उठ चुकी है पटना के बेली रोड में डीजीपी कार्याले के पास चेकिंग अभियान फिर से देखने को मिल रहा है दस्तावेजो और हेल्मिट को लेकर जान चल रही है आपको बता दे इससे पहले पटना में भारी बारिश के कारण हुए जलजमाफ से पूर्फ प्रमंडेली आयुक्त ने वाहनों की चेकिंग पर रोक लगा दी थी मगर अब फिर से पटना में चेकिंग अभियान की शुरुबात हो गई है आईए जानते हैं मौसम का हाथ दर्भंगा गया किशन गंच लखी सराए मधुबनी मुझफरपूर पटना में हलकी धूब के साथ मौसम में नमी रहेगी वही पुर्निया, सिवान, बेगुसराय भागलपूर रोहतास में हलकी धूब के साथ मौसम सामाने रहेगा बाकी सभी छेत्रों में वह सम लगभग सामाने रहेंगे 31 ओक्टूबर तक लड़कियों के लिए स्कॉलर्शिप की तारीख बढ़ी CBSE ने सिंगल गर्ल चाइल मेरिट आवेदन की अंतिम तारीख 18 ओक्टूबर से बढ़ाकर 31 ओक्टूबर तक कर दी है इस साल दसवी पास हुई छात्राओं को स्कॉलर्शिप के लिए ओनलाइन आवेदन भरना पड़ेगा साथी साथ एक हार्ड कॉपी को CBSE को भेजना होगा महीं पिछले साल जिन छात्राओं को यह स्कॉलर्शिप दी गई थी उन्हें इसके रिन्यूवल के लिए आवेदन वापस से भरना होगा आपको बता दे स्कॉलर्शिप के अंतरगत दो साल तक छात्राओं को 500 रुपे प्रतिमहीने दिये जाते हैं शहीत संस्मरन दिवस के अफसर पर डीजीपी ने शहीदों को दी श्रधांजली 21 ओक्टूबर को मनाई जाने वाले शहीत संस्मरन दिवस पर बीएपी ग्राउंड में आयोजित श्रधांजली सभा में बिहार के डीजीपी गुपतेश्वर पांडे ने शहीद जवानों के समारक स्थल पर शहीद जवानों को नमन करते वे उन्हें श्रधांजली दी इस मौके पर डीजेपी ने कहा कि बिहार के जवानों ने राज्य की रक्षा के लिए हमेशा अपना बलिदान दिया है विभाग इंशूर वीरों के बलिदान को हमेशा याद रखेगा आपको बता दे आयोजित कारिक्रमें डीजीपी गुपतेश्वर पांडे के अलावा पुलिस के कई आलाधिकारी मौझूद रहे आज के लिए बस इतना ही धरनेवाद